Hello children, in this video you will get to know what is Internet of Things, why Internet of Things is important and what are the pros and cons of Internet of Things. Okay, so let us start with what is Internet of Things. Internet of Things क्या होता है? The Internet of Things is simply a network of internet connected objects, okay, able to collect and exchange data. तो internet of things क्या है? ये एक नेटवर्क है, okay, कौन से डिवाइसेस का, कौन से ऑब्जेक्ट्स का जो इंटरनेट के थ्रू एक दूसरे से कनेक्टेड है, okay, and they are able to collect and exchange data, and they are able means ये डेटा को कलेक्ट करते हैं और उसको एक्सचेंज करते हैं with the help of internet, right. It is commonly abbreviated as IoT, okay, तो हम इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं? IoT. Fine. The word Internet of Things has two main parts. जो internet of things है इसके दो पार्ट्स हैं, दो मेन पार्ट्स हैं। Internet being the backbone of connectivity, internet जो क्या प्रोवाइड करा रहा है, जितने भी डिवाइसेस हैं उनके बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करा रहा है, and things meaning objects. Okay, first क्या है हमारे पास? Internet, okay, of things, things means object जो किसके थ्रू कनेक्टेड है? इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड है। यहाँ पे देखो पिक्चर में internet of things, यहाँ पे जो देखो ये डिवाइसेस हैं, लैपटॉप इंटरनेट से कनेक्टेड है आपका, रिस्ट वॉचेस, ब्लूटूथ, आपकी ये mobile phones, cars, home appliances, तो ये बहुत सारी चीजें होती हैं। मतलब nowadays almost all the objects, all the devices are connected to internet, right? Okay, so these devices which are connected with the help of internet are called as Internet of Things. Okay, in a simple way to put it, अगर हम इसको एक सिंपल तरीके से प्रेजेंट करें, there are things that sense and collect data and send it to the internet. हमारे पास ऐसे डिवाइसेस हैं, ठीक है, ऐसे डिवाइसेस जो क्या करते हैं, डेटा को सेंस करते हैं, मतलब उसे they can sense करना, मतलब एक तरीके से महसूस करना, okay, they can recognise data and collect data, और डेटा को कलेक्ट करते हैं और कहाँ पे भेज देते हैं? इंटरनेट पर भेज देते हैं। Fine. Technically with internet you can control your devices from any part of the world. आप इंटरनेट की हेल्प से अपने डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हो किसी भी पार्ट, आप कहीं पर भी प्रेजेंट हो, किसी भी पार्ट वर्ल्ड के किसी भी पार्ट में प्रेजेंट हो, आप अपने डिवाइसेस को इंटरनेट के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो, as long as both the device and your mobile are connected using the internet. लेकिन इसके लिए क्या चाहिए, जो डिवाइस आप कंट्रोल करना चाहते हो वो और आपका मोबाइल फोन दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हो with the help of internet. Fine. The Internet of Things describes the network of physical objects. Internet of Things क्या है, डिस्क्राइब करता है क्या, Physical objects का नेटवर्क, जो हमारे पास फिजिकल डिवाइसेस है उनका network, that are embedded with sensors, और उनके अंदर क्या लगे होते हैं, जो ये डिवाइसेस हैं वो इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट होते हैं, ओके, एंड इंटरनेट पे डेटा सेंड करते हैं। तो ये डेटा क्या सेंस कर सकते हैं, सेंस क्यों कर सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर क्या लगे होते हैं, सेंसर्स। फाइन, डेटा तभी ये सेंस कर सकते हैं क्योंकि इनके अंदर सेंसर्स लगे होते हैं। और सेंसर्स क्या होता है, device that respond to the physical stimulus. Sensors वो डिवाइस होते हैं जो किसी भी फिजिकल स्टिमुलस पर रिस्पॉन्ड करते हैं, लाइक हीट पे कुछ ना कुछ एक्टिविटी होगी, लाइट पे होगी, साउंड पे होगी। Fine, and softwares and other technologies for the purpose of connecting and exchanging data with other devices. Okay, तो ये कैसे डिवाइसेस हैं जिनके अंदर सेंसर्स होते हैं, सॉफ्टवेयर्स होते हैं और दूसरी टेक्नोलॉजीज होती है जिसकी हेल्प से ये क्या करते हैं, कनेक्ट होते हैं और डेटा एक्सचेंज करते हैं दूसरे डिवाइसेस से and systems over the internet. दूसरे डिवाइसेस से और सिस्टम से डेटा एक्सचेंज करते हैं और किसके थ्रू एक्सचेंज करते हैं, इंटरनेट के थ्रू एक्सचेंज करते हैं। समझ आया? internet of things क्या है, एक नेटवर्क है, किसका, डिवाइसेस का। वो डिवाइसेस एक दूसरे को क्या करते हैं, डेटा एक्सचेंज करते हैं। और वो किस लिए डेटा कलेक्ट और एक्सचेंज कर सकते हैं, क्योंकि वो उनके अंदर क्या है, इनबिल्ट सेंसर्स है, सॉफ्टवेयर है एंड टेक्नोलॉजीज है। फाइन, और ये डेटा एक्सचेंज जो हो रहा है वो किसके थ्रू हो रहा है, इंटरनेट के थ्रू हो रहा है। These devices range from ordinary household objects to sophisticated industrial tools. तो यहाँ पे क्या है, ये डिवाइसेस कहाँ, मतलब आपकी ऑर्डिनरी हाउस होल्ड डिवाइसेस भी है और आपके इंडस्ट्रियल टूल्स भी है। Okay, with more than 7 billion connected IoT devices today, experts are expecting this number to grow to 22 billion by 2025. Fine. तो अभी क्या है, हमारे पास ऐसे जो IoT हैं, जो इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड डिवाइसेस है, वो 7 बिलियन डिवाइसेस हैं। फाइन, 7 बिलियन डिवाइसेस का क्या है, नेटवर्क है। फाइन, और ये नंबर क्या करता जा रहा है, ग्रो करता जा रहा है। बाय 2025 ये नंबर कहाँ तक पहुंच जाएगा, 22 बिलियन डिवाइसेस तक पहुंच जाएगा। Fine. At present in a typical household many devices have advanced hardware, microcontrollers and software. अब हमारे पास जो बहुत सारे हाउस होल्ड डिवाइसेस होते हैं जिसके अंदर माइक्रो कंट्रोलर्स होते हैं एंड सॉफ्टवेयर होते हैं। माइक्रो कंट्रोलर्स क्या होते हैं, microcontrollers are embedded inside devices to control the action and the features of a product. ये क्या होते हैं, they are like a small computers. ठीक है, माइक्रो कंट्रोलर्स क्या होते हैं, स्मॉल कंप्यूटर्स होते हैं जो दूसरे डिवाइसेस के अंदर एम्बेड होते हैं। ठीक है, दूसरे डिवाइसेस के अंदर उनको लगाया जाता है to in order to control the action and the features of the device. वो क्या करते हैं, they are like small computers जो दूसरे डिवाइस के अंदर एम्बेड है, और ये क्या करते हैं, इनकी प्रोग्रामिंग, इनकी फंक्शनिंग इस तरीके से की जाती है कि वो उस डिवाइस के फंक्शंस को कंट्रोल करते हैं। Fine, microcontrollers. IoT tends to bring together these devices to work in collaboration and assist each other in creating an intelligent network of things. तो जो ये जो आपका है internet of things, ये क्या करता है, इन डिवाइसेस को क्या करता है, कोलैबोरेट करता है, पास मतलब इन ज्वाइन करता है और क्या करता है, and assist each other in creating an intelligent network. इन और इन डिवाइसेस का क्या क्रिएट करता है, एक इंटेलिजेंट नेटवर्क क्रिएट करता है जो आपस में डेटा को एक्सचेंज करते हैं, आपस में इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करते हैं। समझ आया? यहाँ पे क्या बात हो रही है कि इवन जो हमारे हाउस होल्ड डिवाइसेस हैं वो भी आजकल कैसे हैं, उनके अंदर माइक्रो कंट्रोलर्स हैं, स्मॉल कंप्यूटर्स एम्बेड हैं, सॉफ्टवेयर एम्बेड हैं, जिसकी हेल्प से वो क्या करते हैं, डेटा को कलेक्ट करते हैं, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं और इंटरनेट के थ्रू दूसरे डिवाइस तक पहुंचाते हैं। जैसे आपके मोबाइल, आपकी कोई भी होम अप्लायंस है, वो आप उसकी इंफॉर्मेशन आपके पास पहुंच जाएगी आपके डिवाइस पे, मोबाइल पे, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या है, दोनों डिवाइस एक दूसरे से कनेक्टेड है, ओके, उनका एक इंटेलिजेंट नेटवर्क क्रिएट हो रहा है, फाइन। फॉर एग्जाम्पल if जैसे आपका क्या होता है, जो आपके सीसीटीवी कैमरास होते हैं, कैमरास क्या होते हैं, आपके मोबाइल फोन से कनेक्टेड होते हैं, फाइन। आप कहीं पर भी है, मान लो आप किसी दूसरी सिटी में गए हो तो वहां से भी आपने घर का पूरा व्यू देख सकते हैं, because your mobile is connected to your CCTV camera, fine. For example if a microwave oven, an air conditioner, door lock, CCTV camera और other such devices are enabled to connect to the internet. ये क्या कह रहा है, अगर ये सारी डिवाइसेस क्या है आपके इंटरनेट से कनेक्ट हैं, we can access and remotely control them on the go using our smartphone, ठीक है। तो हम इन सबको कंट्रोल कर सकते हैं, इन सबको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है, जहां पर भी हम हो, यूजिंग our smartphone, अपने स्मार्टफोन को यूज करके, फाइन। तो यहाँ पे क्या है, इन डिवाइसेस का और हमारे स्मार्टफोन का क्या है, कनेक्शन है, नेटवर्क क्रिएट हुआ है, ओके। एंड इसी नेटवर्क को आप क्या बोलोगे, internet of things, fine. Okay, now we have why is internet of things so important. Internet of things इतना important क्यों है? Over the past few years, IoT has become one of the most important technologies of the 21st century. ये जो हमारी टेक्नोलॉजी है वो क्या बन चुकी है, सबसे इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी बन चुकी है 21st century की। Now that we can connect everyday objects, हम अपने एवरीडे ऑब्जेक्ट्स को कनेक्ट कर सकते हैं, किचन अप्लायंसेस को कनेक्ट कर सकते हैं। किचन अप्लायंसेस क्या होते हैं, they are machines intended for use in kitchen like fridge, food processor, आपका ब्लेंडर, माइक्रोवेव, टोस्टर, जूसर, तो आप इनको भी कनेक्ट कर सकते हो। कार्स को आप कनेक्ट कर सकते हो, फाइन। थर्मोस्टेट्स क्या होता है, thermostat is a regulating device component which sense the temperature of a physical system. मतलब थर्मोस्टेट आपके कहाँ कहाँ लगा होता है, जैसे ये क्या होता है, ये टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए, टेम्परेचर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे सेट करने के लिए थर्मोस्टेट का यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ आप जैसे आपको चाहिए कि आपको इतना ही पर्टिकुलर हीट चाहिए या फिर एक पर्टिकुलर पॉइंट तक ही आपको कूलिंग चाहिए टेम्परेचर, तो थर्मोस्टेट्स क्या होता है, वो डिवाइस है जो टेम्परेचर को सेट करता है, कूलिंग को या हीट को।
जैसे आप इसका यूज करोगे बिल्डिंग हीटिंग में, सेंट्रल हीटिंग में, एयर कंडीशनर में, वाटर हीटर में, अवन में, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट्स का यूज किया जाता है। बेबी मॉनिटर्स, जो बेबी मॉनिटर्स करते हैं बेबी की, ओके, टू the internet. अगर ये सारे अप्लायंसेस क्या है, इंटरनेट से कनेक्टेड हैं वाया एम्बेडेड डिवाइसेस। ओके, किसके थ्रू? एम्बेडेड डिवाइसेस के थ्रू। एम्बेडेड डिवाइसेस यहाँ क्यों कहा गया है? क्योंकि जो भी डिवाइसेस डेटा पहुंचा रहे हैं उसके अंदर क्या होता है, माइक्रो कंट्रोलर्स होते हैं, एम्बेडेड कंप्यूटर्स होते हैं जो डेटा कलेक्ट करते हैं इंटरनेट के थ्रू और आपके स्मार्टफोन तक पहुंचाते हैं। Seamless communication is possible. Seamless मतलब बिल्कुल स्मूथ कम्युनिकेशन पॉसिबल हो जाएगा between the people, processes and the things, लोगों के बीच में जो काम हो रहा है उसके बीच में और डिवाइसेस के बीच में। ओके, तो क्या है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइन, बाय मींस ऑफ, समझ आया कि या इसकी हेल्प से हम अपने किचन अप्लायंसेस को कंट्रोल कर सकते हैं, कार्स को, thermostat, and we can control all the devices whatever we are using. Okay, by means of low cost computing, the cloud, big data analytics, the mobile technologies, physical things can share and collect data with minimal human interventions. अब क्या है यहाँ पे, ये क्या कर रहा है, ह्यूमन इंटरवेंशन को कम कर रहा है, मतलब इसमें लोगों की जरूरत नहीं पड़ती, मतलब it doesn't require the human power, right. यहाँ पे क्या है, with the help of computers की हेल्प से, क्लाउड्स की हेल्प से, बिग डेटा एनालिसिस की हेल्प से, मोबाइल टेक्नोलॉजीज की हेल्प से क्या हो रहा है, डेटा अपने आप कलेक्ट हो रहा है और वो शेयर हो रहा है। Fine. In this hyper connected world digital systems can record. Hyper connected क्यों कहा गया? क्योंकि आजकल हर चीज कनेक्टेड है। Fine, okay. In this hyper connected world digital systems can record, digital systems क्या कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं, एडजस्ट ईच इंटरेक्शन, एक एक इंटरेक्शन को जो आपस में उनका हो रहा है उसको एडजस्ट कर सकते हैं बिटवीन कनेक्टेड थिंग्स। ठीक है, जो डिवाइसेस एक दूसरे से कनेक्टेड हैं उनके बीच में जो भी इंटरेक्शन हो रहा है उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है, मॉनिटर किया जा सकता है, उसको एडजस्ट किया जा सकता है। Fine. The physical world means the digital world. यहाँ पे जो हमारा फिजिकल वर्ल्ड है, रियल वर्ल्ड है, वो किससे जुड़ रहा है, डिजिटल वर्ल्ड से जुड़ रहा है। ठीक है, एंड they cooperate, और दोनों आपस में कोऑपरेट करके साथ साथ चल रहे हैं। ओके, इसी को बोलते हैं एडवांसमेंट। फाइन, ओके, तो यहाँ इसलिए यहाँ पे internet of things बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारी लाइफ को बहुत ईजी कर रहा है। Fine. Now what are the pros and cons of Internet of Things? ठीक है, तो internet of things के क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं। Okay, some of the advantages of Internet of Things include the following. Internet of Things के कुछ एडवांटेजेस यहाँ पे हमने दिए हैं। Ability to access information from anywhere at any time on any device. ठीक है, हम कोई भी इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं किसी भी टाइम, ठीक है, और किसी भी डिवाइस से, राइट। जैसे अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, आप अपने सीसीटीवी कैमरास की फुटेज कहीं पर भी बैठ के अपने घर की या अपने ऑफिस की देख सकते हो। फाइन, तो here you are controlling that. Improved communication between connected electronic devices. Okay, तो यहाँ पे क्या एक बहुत ही अच्छा कम्युनिकेशन होता है, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं। Okay, transferring data packets over a connected network saving time and money. तो जो ये इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो रही है कनेक्टेड नेटवर्क के थ्रू, वो क्या कर रहा है, टाइम को भी सेव कर रहा है और मनी को भी सेव कर रहा है। Fine, okay, it's very feasible. ठीक है, जो भी इंफॉर्मेशन ट्रांसफर होती है उसके लिए आपको बहुत ज्यादा, इससे क्या है, आप एक तो आपका टाइम वेस्टेज कम हो रहा है और आपकी मनी वेस्टेज भी कम हो रही है। Fine. Automating task helping to improve the quality of the business service. जो हमारे ऑटोमेटिक टास्क है वो क्या कर रहे हैं, एक बिजनेस की सर्विस को क्या कर रहे हैं, इंप्रूव कर रहे हैं, and reducing the need for the human intervention. और यहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन को रिड्यूस करें, मतलब यहाँ पे हमें इंडिविजुअल पार्ट बहुत ज्यादा नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ पे मशीन्स खुद काम कर रही है। ओके, जैसे ओके, तो ये क्या है, एडवांटेजेस हैं internet of things के, जहाँ पे क्या है डिवाइसेस एक दूसरे से खुद क्या करें, डेटा एक्सचेंज करें and they are performing their functions accordingly. Fine. Disadvantage of IoT, ठीक है, तो इसमें क्या है disadvantage, as the number of connected devices increases and more information is shared between the devices, the potential data hacker could steal confidential information also increases. अब यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है कि जैसे ही जो कनेक्टेड डिवाइसेस है उनका नंबर इंक्रीज होता है, ओके, और बहुत इंफॉर्मेशन उनके बीच में बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन शेयर होती है, तो यहाँ पे क्या है कि हैकर्स उस कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन को स्टील कर सकता है, राइट। इंटरनेट हैकिंग होती है, ओके, उसके थ्रू क्या है, डिवाइसेस क्या है इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड है, तो अगर वो हैकर अगर वो नेटवर्क को हैक कर लेगा तो क्या होगा, ये सारे के सारे डिवाइसेस भी हैक हो जाएंगे। फाइन। Enterprises may eventually have to deal with massive numbers, maybe even millions of IoT devices. तो जो businesses हैं, जो बड़ी बड़ी companies हैं, उनको तो बहुत सारे ऐसे devices के साथ डील करना पड़ता है, ठीक है। And collecting and managing the data from all those devices will be challenging. और इतने सारे devices से data collect करना और उनको manage करना भी काफी challenging है। Fine. If there is a bug in the system, it's likely that every connected service will become corrupted. और अगर जो कनेक्टेड वो है नेटवर्क है उसमें कोई बग आ जाता है, ठीक है, तो क्या होगा, जितने भी डिवाइसेस उससे कनेक्ट है नेटवर्क से, वो सारे क्या हो जाएंगे, वो सारे करप्ट हो। Okay, since there's no international standard of compatibility for IoT, it's difficult for devices from different manufacturers to communicate with each other. अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम और क्या है कि यहाँ पे कोई इंटरनेशनल स्टैंडर्ड नहीं है कंपेटिबिलिटी का, ठीक है। जो डिवाइसेस है वो डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज क्रिएट कर रही हैं, ओके, तो उन डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन करवाना भी कई बार बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। डिफरेंट प्रोटोकॉल्स यूज कर रहे हैं, डिफरेंट माइक्रो कंट्रोलर्स यूज किए जा रहे हैं, different hardware different software use किया जा रहा है, तो इस केस में डिवाइसेस का नेटवर्क क्रिएट करना, internet of things create करना डिफिकल्ट हो जाता है। फाइन। तो यहाँ पे डिसएडवांटेजेस हमारे मेन क्या है, अगर ये जो नेटवर्क है वो हैक हो जाए तो क्या होता है, सारे के सारे इंफॉर्मेशन आपकी स्टील हो जाएगी, राइट, और सारे के सारे आपका सिस्टम क्या हो जाएगा, डंप हो जाएगा। फाइन, बग आ जाता है तो जितने भी डिवाइसेस है उसकी इंफॉर्मेशन आपकी स्टील हो जाएगी। और जो मेन डिसएडवांटेज है वो क्या है कि जो डिवाइसेस हैं वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट मैन्युफैक्चरर्स क्रिएट कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो यहाँ पे वो डिफरेंट डिवाइसेस का उनका डिफरेंट डिजाइन होता है, डिफरेंट उनमें हार्डवेयर सॉफ्टवेयर यूज हो रहा है, तो इस केस में भी कम्युनिकेशन क्या हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है। Fine. Okay children, now we will meet in next video with next topic of introduction to emerging trends. Okay, till then keep studying. Happy Diwali. Okay, and subscribe my channel for more useful videos. Thank you.